हेलो एवरीवन, तो देखिए delhi का मास्टर प्लान 2041 का draft तैयार हो चुका है DDA के द्वारा, लेकिन DDA एक बड़ी परेशानी में फंस गया है, बड़ी एक समस्या है इनके सामने, एक तरह से कहें स्ट्रगल कर रहा है। तो इस चीज़ को जानेंगे कौन सी समस्या है। तो देखिए पिछले कुछ वीडियोस में मैंने सारी चीज़ आपको बताई हैं कि इसके ये जो प्लान है DDA का मास्टर प्लान अगले 20 सालों के लिए delhi के डेवलपमेंट के लिए, उसके की एरिया चैलेंजेस क्या हो सकते हैं, काफ़ी कुछ जो है पिछले वीडियोस में डिस्कस किया है हम लोगों ने। और इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि अनऑथराइज्ड कॉलोनीज़ का क्या सीन है, ये किस तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है delhi के डेवलपमेंट के लिए, तो काफ़ी कुछ डिस्कस किया। लेकिन अब जो प्रॉब्लम है वो है लैंड की कमी delhi के अंदर। देखिए पॉजिटिव ऑफ लैंड, अगर लैंड नहीं होगा तो आप जो है डेवलपमेंट कहाँ पर करेंगे, किस ज़मीन पर करेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल निकल कर सामने आता है। और यहाँ पर दिक्कत भी यही है कि delhi में लैंड की बहुत ही कमी है। और वो लैंड कौन सा है, वो है कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन लैंड। अभी मैं आपको बताऊंगा वो क्या है। देखिए सबसे पहले कि delhi का एरिया है चौदह सौ तिरासी स्क्वायर किलोमीटर है और पॉपुलेशन अप्रॉक्स 16 मिलियन यानी लगभग एक करोड़ साठ लाख के आसपास है, जिसमें से वन थर्ड यानी कि लगभग 60 लाख ये तो अनऑथराइज्ड कॉलोनीज, कॉलोनीज में रह रही है। मैंने आपको पिछली वीडियो में भी ये चीज़ बताई हुई है। लेकिन ये जनसंख्या जो है दो हज़ार सैंतालीस तक अनुमान है कि जो है 29 मिलियन के आसपास पहुंच जाएगी। तो इतनी ज़्यादा जनसंख्या के लिए जो है तैयारियां करना पहले से बहुत ज़रूरी है और उस चीज़ के लिए मास्टर प्लान तैयार किया गया है 2041 तक के लिए। और उस मास्टर प्लान को इम्प्लीमेंट करने में लैंड की कमी समझ ये सामने आ रही है, क्योंकि आपको पता होगा कि मास्टर प्लान पिछले कई सालों से जो है लगातार चले आ रहे हैं, तो जितना डेवलपमेंट होना था वो लैंड जो है काफ़ी सारा यूज़ हो चुका है। तो अब जो आगे का जो डेवलपमेंट होगा उसके लिए लैंड काफ़ी कम मात्रा में बची हुई है। delhi का जो ग्रीन कवर है, जहाँ पर एक तरह से कहें फॉरेस्ट एरिया या जहाँ आपको ग्रीनरी दिखेगी, वो लगभग 23% के आसपास है delhi का जो एरिया मैंने आपको बताया उसका, ठीक है। और ये आपको पूरी delhi में जो है कहीं भी देखने को मिल जाएगा। तो देखिए इस लैंड कमी की वजह से DDA सोच रहा है कि लार्ज स्केल में अगर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट आगे बढ़ाने हैं तो हमें जो deemed forest हैं उनका डाइवर्जन करना पड़ेगा। अब deemed forest काफ़ी कंट्रोवर्शियल है, इनकी कोई प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है। यहाँ तक कि जो हमारा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है 1986 का, वहाँ पर भी इसकी प्रॉपर डेफिनेशन नहीं मिलती है। deemed forest को एक तरह से फॉरेस्ट की तरह ही मान लिया गया है कि फॉरेस्ट ही है, बस उसको जो है वो जो है ऑन रिकॉर्ड जो है गवर्नमेंट के जो रिकॉर्ड्स हैं उसमें इसको दिखाया नहीं गया है। यानी कि जो deemed forest है उसका कहीं ना कहीं जो है जब ज़रूरत पड़ती है तो उसका किसी भी तरीके से इस्तेमाल जो है सरकारों के द्वारा किया जाता है। तो delhi में भी यही चीज़ है कि जो deemed forest हैं इनको हम जो है कन्वर्ट करें और उनको हटाकर जो है वहाँ पर हम डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो कुछ शुरू करें। लेकिन एक चीज़ होती है कि जब आप कहीं पर भी पेड़ों की कटाई करेंगे तो आपको कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन करना पड़ता है। ये जो है सरकार का रूल है। कंपनसेटरी का मतलब आपने जितने पेड़ हटाए हैं, मान लीजिए इतने लैंड के पेड़ हटा दिए जितने पेड़ थे इस लैंड में, ठीक है, तो उसके तीन गुना जो है आपको एक अलग लैंड में, ठीक है, जहां पर आप चाहें वहां पर जो है आपको लगाने पड़ेंगे, थ्री टाइम्स, तीन गुना। तो ये होता है Compensatory Afforestation. तो ये जो है DDA को करना है। अगर ये deemed forest जो है इनको यूज़ में लेने हैं, यानी पेड़ों की कटाई अगर होगी तो फिर कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन जो है ये ये करना पड़ेगा। और इसके लिए चाहिए लैंड। प्रॉब्लम यही है कि deemed forest तो है delhi में, लेकिन ये लैंड नहीं है जहां हम ये जो कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन करेंगे। तो इस चीज़ के लिए DDA सोच रहा है कि हमें किसी दूसरे स्टेट में, यानी कि जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया, ऐसे स्टेट में अगर लैंड मिल जाए हम वहाँ ये चीज़ें जो है एक्सप्लोर करें। ये यहाँ से delhi से काटेंगे, ठीक है, यहाँ पर दूसरे स्टेट में कहीं लगा देंगे तो हमारा कोटा पूरा हो सकता है। कुछ ऐसा DDA जो है सोच रहा है। लेकिन यहाँ पर भी प्रॉब्लम आ जाती है। काफ़ी सारे जो है ऐसे नियम कानून हैं कि दूसरे स्टेट में भी नहीं आप कर सकते। जहाँ आप जिस स्टेट के अंदर ये चीज़ कर रहे हैं वहीं पर आपको ये चीज़ जो है कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन करना पड़ेगा। तो ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है। अब देखिए, आप डेवलपमेंट करेंगे, मेट्रो की लाइन जा रही हो या आप फ्लाईओवर बना रहे हो, ब्रिज बना रहे हो, कुछ भी बना रहे हो, तो आपको पेड़ों की कटाई करनी पड़ेगी। और कई बार तो क्या होता है कि इन्वायरमेंटल हर्डल्स की वजह से ये प्रोजेक्ट लंबे समय तक के लिए जो है खिंच जाते हैं, बहुत लंबे समय तक। एक आपको अगर पता हो, delhi मेट्रो का प्रोजेक्ट जो त्रिलोकपुरी स्टेशन है वो काफ़ी लंबे समय तक यही इन सारी चीज़ों की वजह से, या मेन प्रॉब्लम थी वहाँ पर रिहेबिलिटेशन की प्रॉब्लम, वो लैंड की प्रॉब्लम थी बेसिकली, वो फॉरेस्ट की प्रॉब्लम नहीं थी, लैंड की प्रॉब्लम थी। तो ऐसी कई सारी प्रॉब्लम है, फॉरेस्ट की प्रॉब्लम भी आती रहती हैं, क्योंकि कई सारे जो है एनवायरमेंटलिस्ट जो खड़े हो जाते हैं सामने की पेड़ों की कटाई हो रही है इस तरीके से, तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। तो ये जो deemed forest है, डाइवर्जन ऑफ deemed forest, इसका मतलब क्या हुआ कि process by which the land is reclassified for non forest purpose. जो ठीक है, जो ये लैंड है deemed forest है, इसको हम इस तरीके से क्लासीफाई कर दें कि उसको हम नॉन फॉरेस्ट की तरह यूज़ कर पाएँ इन सारे प्रोजेक्ट के लिए। ठीक है, एक लैंड है, फॉरेस्ट है, उसको हम deemed forest कर रहे हैं, वो फॉरेस्ट की कैटेगरी में हमने नहीं रखा है उसको, और उसको हमें काट के जो है इन प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल करना है, उसको हम नॉन फॉरेस्ट पर्पज के लिए एक तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उसके लिए हमें कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन की भी ज़रूरत पड़ेगी। और देखिए जो DDA है, DDA के पास रिक्वेस्ट आई थी 136 हेक्टेयर्स नॉन फॉरेस्ट की, यानी नॉन फॉरेस्ट यानी कंपनसेटरी ये जो एफॉरेस्टेशन है इसके लिए जो है लैंड की रिक्वेस्ट आई थी 136 हेक्टेयर ज़मीन की डिमांड की गई थी। लेकिन DDA के पास इतनी ज़मीन है ही नहीं कि वो इतनी प्रोवाइड कर सके, क्योंकि delhi के डेवलपमेंट में बहुत सारी एजेंसियां लगी हुई हैं, उनको सबको अपनी अपनी ज़मीन चाहिए, सब अपने अपने काम कर रहे हैं, तो उनको भी जो है पेड़ लगाने हैं कंपनसेटरी। 116 हेक्टेयर ही ज़मीन उपलब्ध करा पाया है DDA. तो ये शॉर्टफॉल आप देख रहे हैं 20 हेक्टेयर्स का ऑलमोस्ट, और ये जो है लगातार अब बढ़ने वाला है, क्योंकि अगले 20 साल में डेवलपमेंट आपको देखने को मिलेगा delhi में, तो उसके लिए ज़मीन चाहिए ही चाहिए। अब देखिए ministry of environment forest and climate change के अंडर में एक फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी है, वो जो है थोड़ा इसको लेकर चिंतित हैं। कई बार इन्होंने सोचा, वहाँ पर भी ये मामला गया था delhi का मामला, तो वहाँ पर भी उन्होंने सोच विचार किया कि अगर हम ये जो कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन है यहाँ पर थोड़ी नॉर्म्स रिलैक्स करते हैं तो ये delhi के लिए अच्छा नहीं होगा, क्योंकि delhi का डेवलपमेंट भी करना है, लैंड भी चाहिए, लैंड है नहीं तो काफ़ी प्रॉब्लम है। लेकिन अगर रिलैक्स किया जाएगा तो फिर delhi में जो ग्रीनरी है वो ख़त्म हो जाएगी, तो ये भी नहीं अ, सरकार चाहती है। एक प्लान सोचा गया था कि यमुना के किनारे जो ज़मीन है वहाँ पर ये लैंड हम इस्तेमाल कर पाएँ, लेकिन यमुना रेजुविनेशन प्लान भी चल रहा है, तो वहाँ पर ये लैंड जो है, जो एजेंसियाँ लगी हुई हैं वहाँ काम पे, तो वो आ, अपना लैंड इस्तेमाल कर रही हैं, तो वहाँ पर भी लैंड नहीं मिल रहा है। इन सब के बाद delhi के डेवलपमेंट में जो एक बड़ी बाधा है वो आती है नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल। अगर कहीं कुछ ऐसा होता है कि जहाँ पर ग्रीनरी को नुकसान है या कुछ ऐसा एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन समझ में आता है तो वहाँ पर एनजीटी सामने आ जाता है। तो ये काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं इस तरीके से जो है जो delhi के डेवलपमेंट में आपको देखने को मिलेंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है अब एक है वो है लैंड की कमी। तो आई होप कि आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अगले वीडियो में मिलेंगे। Thank you for watching.